कोरोना वाइरस के लक्षण और उपाए कोरोना वाइरस क्या है कोरोना वाइरस वाइरस का एक बड़ा परिवार है जो जानुरों या मनुशों में बिमारी का कारड़ हो सकता है मनुशों में कई कोरोना वाइरस को सामान सर्दी से लेकर अधिक गंबीर विमारियों जैसे मद्धपूर स्वसन सिंड्रोम और गंबीर तिब्र स्वसन सिंड्रोम के कारड़ स्वसन संक्रमण का कारड़ माना जाता है कोविड उन्नीस क्या है COVID-19 संक्रमक रोग है जो हाल ही में खोजे गए कुरुनावारिस के काड़ होता है यह नया वारिस और विमारी दिसंबर 2019 में चीन के बुहान में फैलने से पहले अग्या थी COVID-19 के लक्षण क्या है? COVID-19 के सबसे आमलच़ड बुखार, ठकान और सोखी खासी है कुछ रोगियों में दर्थ, बंद नाक, नाक बना, गले में खरास या दस हो सकता है यह लच्छड आमतोर पर हलके होते हैं और धीरे धीरे सुरू होते हैं कुछ लोग संक्रमित हो जाते हैं लेकिन कोई लच्छड बिक्षित नहीं करते हैं और अस्वस्त महसूस नहीं करते हैं अधिकांस लोग विशेश उप्चार की अवस्वता के बीना बीमारी से उबर जाते हैं कोविड उन्नीस पाने वाले हर च्छ में से एक बेक्ष गंभी रूप से विमार हो जाता है और सांस लेने में कटनाई पैदा करता है कोविड उन्नीस कैसे फैलता है यह बिमारी नाक या मूँ से छोटी बूदों के माद्यम से एक बेक्ष से दूसरे बेक्ष में फैल सकती है यह बूंदे बेक्ष के आसपास की बस्तूँ और सतों पर उतरती है आने लोग तब इन बस्तूँ या सतों को चूँ कर फिर अपनी आखों नाक या मूँ को चूँ कर कोविड उन्नीस पकट सकते है बिमार रहने वाले बेक्ष से एक मेटर यानी तीन फीट से अधिक दूरी बनाय रखना अनिमार है क्या कोविड उन्नीस का कारण बनने वाला वारस हवा के माध्यम से प्रसारित हो सकता है क्या कोविड उन्नीस का कारण बनने वाला वारस मुख्य रूप से हवा के बजार सोसन की बूदों के संपर्ट से फैलता है क्या COVID-19 ऐसे व्यक्ति से भी फ्यल सकता है जिसके कोई लक्षन नहीं है जिस तरह से विमारी फ्यलती है और सास लेने वाली भूदों के माद्यम से होती है जो किसी को खासी होती है COVID-19 का किसी ऐसे बेक्ट से फ्यलने का जोखीं बहुत कम है जिसमें कोई लच्छड नहीं होते हैं मैं खुद को बचाने और बीमारी के परसार को रोकने के लिए क्या कर सकता हूँ? अपने हाथों को अलकोल, अधारी स्वरुशन से, नीमित रूप से और अच्छी तरह से साप करें या उन्हें साबुन और पानी से धोएं कम से कम एक मीटर की दूरी पर अपने और किसी के भी साथ खासते या च्छीकते रहें आख, नाख और मुख को छूने से बचें सुनिश्चित करें कि आप और आपके आसपास के लोग अच्छी स्वसन, स्वचिता का अपालन करें इसका मतलब है खासी या छीक, आने पर अपनी मूडी, विकोहनी या उतक से अपने मुँ और नाख को ढखना फिर इस्तेमाल किये गए उतक का तुलंत निप्टान करें महसूस करते हैं तो घर पर रहें यह द्याब को बुखार, खासी और सास लेने में कटनाई है तो चिकिसा पर ध्यान दें, अपने अस्थानी स्वास, प्राधिकर्ड के निदिसों का पालन करें गंभीर बिमारी विक्सित होने का खतरा किसे है? ब्रिदों और पाले से मजूच किसा इस्तितियां जैसे उच रक्चाप, हिर्दय रोक, फेपनों की बिमारी, कैंसर या मदुमे से प्रभावित लोगों को दूसरों की तुलना में अधिक बार गंभीर बिमारी का विकास करता है क्या एंटिबायोटिक्स कोविड उन्नीस को रोकने या उसका इलाज करने में कारगर है? नहीं, एंटिबायोटिक्स वारेल के खिलाब काम नहीं करते हैं, वेकेवल बैक्टेरिया के संक्रमन पर काम करते हैं क्या कोविड उन्नीस का कोई टीका, दवा या उप्चार है? अभी नहीं, आज तक कोविड उन्नीस को रोकने या इसका इलाज करने के लिए कोई टीका और कोई बिसिस एंटिबायोटिक्स दवा नहीं है हलाकि प्रभावित लोगों को लच्छोनों से रात पाने के लिए देखबाल करना चाहिए गंबीर बिमारी वालों लोगों को अस्पताल में भरती होना चाहिए क्या मुझे अपनी सुरक्षा के लिए मास्क पहनना चाहिए? एदियाब कोविड उन्नीस लच्छो विशेस रूप से खासी के साथ बिमार हैं या किसी ऐसे बेक्ति की देखबाल कर रहे हैं जो कोविड उन्नीस हो तो केवल मास्क पहनें डिस्पोजल फेस मास्क का उपयोग केवल एक बार किया जा सकता है यदि आप बिमार नहीं हैं या किसी ऐसे बेक्ती की तलास कर रहे हैं जो बिमार है तो आप एक मास्क बरबात कर रहे हैं क्या मनुश किसी पशुष स्तुरोच से कोविड उन्नीज से संक्रमित हो सकते हैं क्या मैं अपने पालतु जानवर से कोविड उन्नीस पकड़ सकता हूँ नहीं इस बात का कोई सबुत नहीं है कि साथी जानवर या पालतु जानवर जैसे बिल्लियां और कुत्तों को संक्रमित किया गया है या कोविड उन्नीस का काड़ बनने वाले वाइरस को फैला सकता है क्या किसी भी छेतर से पैकेश प्राप्त करना सुरक्षित है जहां कोविड उन्नीस की सूचना दी गई है हाँ एक संक्रमित ब्यक्ति कोई बेवसाइक बस्तों को दूसरित करने की संभावना कम है और वाइरस को पकड़ने का जोकिम है जो कोविड उन्नीस को साथ पैकेश ले जाता है जिसे स्थानित किया गया यत्रा की गई और विभिन इस्तितियों और तापमान के संपर्क में भी कम आता है किसी भी मामले में यदियाब को बुखार खासी और सास लेने में कटना ही हो रही है तो अधिक गंबीर सकंबर के विकास के जोकिम को कम करने के लिए चिकिसा देखबाल की तलास करें और अपने स्वास्थ देखवाल प्रदाता के साथ अपने हाल की आत्रा इतियाज को साजा करना सुनिश्चित करें झाल झाल